Hello friends, welcome back to my channel. और एक देखिए <laughs> कहाँ बैठते हैं सोफे पर।
नहीं कुछ नहीं,
<laughs> सोफे पर कहाँ बैठते हैं, हर्ष हर्ष सिखाएगा सब लोगों को कहाँ बैठते हैं बेटा। मम्मा ने नहीं सिखाया कहाँ बैठते हैं,
बैठते हैं, ऐसे बैठते हैं।
ऐसे बैठते हैं। और ये लड़की है, गंदी लड़की है। <laughs> इसने कल नहाया नहीं है, इसलिए ये अभी भी कल के कपड़ों में है। <laughs> चलो बताओ यशु क्या खाओगे बेबी? अब मैं जा रही हूँ बच्चों को breakfast देने के लिए।
I wanna eat Nestum.
ये दोनों मुझे बता नहीं रहे क्या खाएंगे ये लोग। Okay, सिया खाएगी नेस्टम एंड यशु क्या चाहिए बेटा? चोकोस। ओके, बच्चों के लिए breakfast बनाना का टाइम शुरू।
A puppy. Another. A puppy. No, no, Chocos Nestu. Chocos Nestu.
बस तुम कभी कभी बचा देती हो, बैड गर्ल बन रही हो तुम, सारा फिनिश करना है तुमको।
No. Puppy, puppy.
तुमको शुगर चाहिए?
Yes.
बिना शुगर के नहीं खा सकती हो तुम। बस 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 बस, नहीं मैं ऐसे कभी नहीं दूंगी तुमको शुगर। हम एवरी डे पानी बॉईल करके पीते हैं। अगर आप पानी बॉईल नहीं करते हो तो प्लीज़ पानी बॉईल करना शुरू कर दो, क्योंकि Mauritius में तो वैसे हमेशा ही बरसाती मौसम होता है और पानी बॉईल करके पीना is must.
No.
इस लड़की की बात मत सुनिए, ये लड़की अभी अभी जागी है ना, तो इसका लगता है ब्रेन जो है वो फंक्शन नहीं कर रहा है।
No.
अभी अपना नेस्टम खाएगी तो शायद इसका ब्रेन फंक्शन करे। हमेशा गर्म पानी पीते हैं हम।
K.
मेरा बॉयल वाटर अगर ठंडा भी हो जाता है तो मैं उसको हल्का सा लूकवार्म कर ही देती हूँ।
K. K.
और बच्चों को तो हमेशा हॉट वाटर ही पिलाती हूँ, क्योंकि ये बहुत जल्दी बीमार पड़ते हैं और वैसे ही बीमार रहते हैं हमेशा।
K.
रुको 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 रुको, आज तुम क्या कुछ अलग क्रेजी मूड में हो?
Keke. Go.
Behaving like some crazy girl.
Go. Go.
काव काव मत करो, you are not a कौवा।
Cow.
Messy bun is done. ये देखो इसका बन, क्यूट सा छोटू सा। <laughs> चलो चलो, चोकोस is here. चलो लो अपना चोकोस फिनिश करो। और वो देखो कौन मेरा वेट कर रहा है। <laughs> ये इसके पास मुझे नहीं जाना है, इसके पास मुझे नहीं जाना है। है कोई रास्ता इससे बचने का? है कोई रास्ता इससे बचने का? यशु एंड सिया, Suggestion, advice?
नहीं।
नहीं, जाना पड़ेगा।
नहीं।
एक हफ्ते की लॉन्ड्री ये फाइनली सूख गई है और मेरा वेट कर रही है। हाँ ओके, तो थोड़ी देर के बाद सिया ने भी मुझे ज्वाइन कर लिया। वो जो स्मॉल टी शर्ट्स है उसके लेगिंग्स और पैंट्स थे वो ये फोल्ड करने लग गई और फिर हो गए फाइनली सारे कपड़े फोल्ड मेरे। अभी भी थोड़े से थे जो गीले गीले थे हल्के से, तो वो मैंने बाहर डाल दिए थे। आज थोड़ा सा सनी था वेदर, बहुत बारिश नहीं हो रही थी और बहुत ज़्यादा धूप भी नहीं थी, बट ओके था वेदर, तो मैंने डाल दिए बाहर थोड़ी देर के लिए धूप में। Thank you. तो कुछ दिन पहले मैंने ये ऑर्गेनाइज़ किया था बच्चों का ड्रॉवर, तो it was still going good. एक वीक से ज़्यादा हो गया और ज़्यादा मैस नहीं किया इन लोगों ने अभी भी कपड़े जो है। और uh, मतलब निकालते समय या वापस से उसमें रखते समय they didn't mess the drawer, हमेशा जैसे कर देते हैं, जल्दी से ख़राब हो जाता है इनका ड्रॉवर। और पहले तो कपड़े एक ही जगह होते थे तो it was very congested और बहुत प्रॉब्लम हो जाती थी ढूंढने में। तो अभी मैंने सबके कपड़े अलग अलग कर दिए हैं दोनों के। लास्ट ड्रॉवर जो है उसमें सारे इनर्स वगैरह रख दिए हैं और फर्स्ट में सिया के और सेकंड में यशु की कर दिए हैं। तो finally we were going good ये अरेंजमेंट के साथ। लेगिंग्स एक जगह, फ्रॉक एक जगह, सारे उसके नाइटीज़ और सारे टॉप्स और टी शर्ट्स जो थे वो एक जगह। एक आध स्वेटर और स्वेट शर्ट मैं यहीं पे रखती हूँ और बाकी जो है वो दूसरे कमरे में अलमारी में होता है। जस्ट फॉर इमरजेंसी, रात में कभी ठंड हो जाए या सुबह सुबह ठंड हो जाए तो। और आज का दिन था बेडशीट भी चेंज करने का। पहले मैं एक्चुअली एवरी वीकेंड पे कर देती थी, बट uh, अभी थोड़ा सा डिले हो गया है क्योंकि वीकेंड पर इतना समय नहीं मिलता है। सो या आज फिर मैंने चेंज करने के लिए निकाला था, सारा चेंज कर रही थी तो Siya was there to help me out, mama's little girl. Frankly बच्चों के साथ मिलकर अगर कुछ काम करो ना तो बोरिंग काम भी इतना इंटरेस्टिंग और फ़न हो जाता है। आई आई I think कि सबके साथ ही ऐसा होता है, अपने बच्चे अगर खुद से ही आते हैं हेल्प करने के लिए तो बोरिंग काम भी मतलब एक इंटरेस्टिंग लगने लगता है। <laughs> तो here Siya was helping me out as much as possible. ये देखिए कैसे। और यशु भी आया था but he was all busy with उसके गेम में। तो या बच्चों के साथ मतलब टाइम स्पेंड हो जाता है। अभी सिर्फ एक हफ्ता भी नहीं है स्कूल शुरू होने में, नेक्स्ट मंडे से ये लोग स्कूल चले जाएंगे, then I have to do everything all alone. बेचारे, I will going to miss them, but yeah it's part of life and parenting. अभी से थोड़ा बहुत सिखाना ज़रूरी भी है। They should know how to keep things, how to arrange things.
अभी तुम्हारी पारी इस वीडियो की।
अच्छा, मुझे लगा कि अभी मेरे इस पिल्लो की बारी, मुझे लगा मेरी बारी है तो क्या मुझे भी जंप करना पड़ेगा सिया के ऊपर, जैसे ये पिल्लो जंप कर रहे हैं।
मैं फिर लकी पारी थी, फिर लकी पारी।
ओह, मुझे ऐसा लगा कि सिया हो रही है अब मम्मा की बारी, तो अब मैंने बोला कि मैं भी आ जाऊँ, जंप करूँ सिया के ऊपर, तो मुझे कैच करेगी।
हाँ हाँ, मैं तुमको कैच कर लूंगा, तुम आ जाना, ठीक है?
अब मम्मा की बारी है। छोटा बेबी। ओके, तो फिर अब आ गई थी lunch की बारी। तो lunch में तो मैं दाल राइस ही पकाने वाली थी, सिंपल सा। और फिर मैंने ये स्वीट पटेटो देख लिया, ये काफ़ी दिनों से पड़ा था मेरे पास और ये पकाने का मेरा मन नहीं था एक्चुअली। ये देखिए कैसी हालत है इसकी, ये मेरे हस्बैंड ख़रीद के लेकर आए थे। एटलीस्ट एक नज़र घुमा लेते उसके ऊपर, आगे पीछे टर्न करके, तो पता चल जाता कि it's not a good. इतने पैसे डालकर ये लेकर आए हैं, I don't wanted to let it go waste. तो somehow finally I decide to just इसको फ्राई कर देती हूँ और जो ख़राब वाला पार्ट है उसको मैं निकाल दूँ। मोर देन हाफ से ज़्यादा इसमें ख़राब पार्ट था जो मैंने उसको कट करके निकाल दिया। और मतलब वो देखते ही पता चल जाता था कि we shouldn't buy such. Okay guys, तो मेरा यहाँ पे फ्राइज भी होने आया है, ऑलमोस्ट हो गया है और मैंने अपना पराठे का आटा भी गूंद लिया है। तो मैं बना रही हूँ आज दाल दाल और स्वीट पटेटो के फ्राइज और paratha, और मेरे पास थोड़ी सी मेरे बच्चों की फेवरेट सब्ज़ी बची है, जस्ट अ लिटिल बिट। तो मैं अभी कोई एक्स्ट्रा सब्ज़ी नहीं बना रही हूँ। सॉरी, ये मैंने लाइटिंग ऑन नहीं की है, एक मिनट। हाँ, सो मेरे फ्राइज़ रेडी हो गए हैं स्वीट पटेटो के। इसमें मैंने सॉल्ट वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया है। I think इसमें सॉल्ट वगैरह ऐड करने की ज़रूरत ही नहीं है, ये ऐसे ही मतलब बहुत अच्छा टेस्टी लग रहा है। Nice taste. पराठे के लिए भी मैंने आटा गूंद लिया है, तवा चढ़ा दिया है और ये सब्ज़ी कल की है, ये मेरे बच्चों की फेवरेट है, तो I am just giving giving them to eat. Okay.
Okay, तो फिर अब मैं paratha बना दिए थे और फ्राइज़ भी हो गए थे। तो अब मैं दाल की तैयारी कर रही थी। आज मैंने कुमड़ा डाल दिया था, pumpkin, अपनी दाल में। तो इसको मैंने स्मॉल पीसेस में कट कर दिया था ताकि ये जल्दी पक जाए। वैसे तो मैं जब दाल बॉईल करने रखती हूँ कुकर में उसी वक्त कोई वेजिटेबल ऐड कर देती हूँ, बट आज मेरा मन किया कि मैं इसको अलग से छौंक लगाऊँ और इसको पकाऊँ दाल। तो या तो मैंने इसको पहले तो छौंक लगा दिया, सेम अपना राई जीरा, करी लीफ और ग्रीन चिली, हींग, हल्दी वगैरह के साथ और टमाटो भी। एंड then इसको pumpkin को डाल दिया। फिर ये जैसे कि सॉफ्ट हो गए, हल्के से फाइव मिनट्स के अंदर ही सॉफ्ट हो गए थे। ढक्कन लगा के मैंने इसको पकने दिया था। तो जो बॉइल्ड दाल था अब वो मैंने इसको ऊपर से डाल दिया। It was so tasty. I just wish कि मेरे पास कसूरी मेथी होती इसमें डालने के लिए। I know कि ये बहुत इंटरेस्टिंग लगता, इंटरेस्टिंग क्या डिलीशियस लगता है actually. My son is here तो I just got distract set. So yeah तो ये फाइनली मेरा दाल पक गया। And Yashu, today's dal was your favourite, right? Say yes, you can speak, come on.
Yes.
Yeah <laughs> okay, तो हाँ, यशु ने कहा था मुझे कि अब उसका ये जो दाल मैंने आज बनाया था ये उसका फेवरेट हो गया है, उसको ये बहुत अच्छा लगा आज का दाल
हो।
हो। And now I am putting cilantro, coriander.
Marathi में।
Coriander मेरे यहाँ पे बहुत मुश्किल से मिलता है, it is quite expensive. एक तो जल्दी वो होता नहीं है मेरे यहाँ पर, और जब मैं इसको परचेस करती हूँ तो I try to keep them for मतलब as long as possible. So here was my delicious dal, pumpkin dal. And one more thing, अगर आपने वेजिटेबल्स रखे हैं ऐसे जैसे सिलांट्रो या जो स्प्रिंग ऑनियन मैंने रखे थे, just keep on checking them, क्योंकि ये कभी कभी ख़राब भी हो जाते हैं अंदर ही अंदर।
सो, या इसे टिश्यू पेपर हमेशा चेंज करते रहना चाहिए वंस इन अ वाइल। हमारा lunch सर्व हो गया था। Yash was helping me to shoot this part. थोड़ा कैमरा शेक हो रहा था यहाँ पर <laughs> because of him. और बस ये vlog अब इतना ही। lunch के बाद फिर मैंने बच्चों को थोड़ा सा बाफ दे दिया और they studied a bit. फिर मैंने घर भी साफ़ कर दिया, झाड़ू वगैरह लगा दिया था। और lunch हमने डिसाइड किया कि सर्व करने के बाद कि हम लोग कमरे में बैठ के lunch करेंगे <laughs> लैपटॉप के सामने, सेम रोबो बॉय देखेंगे। तो फिर या हम कमरे में ही बैठकर lunch किया। मैंने एक को राइट में बिठाया और एक को लेफ्ट में।
सो गाइस आज
और का vlog बस इतना ही। I hope आपको अच्छा लगा होगा। Please like, subscribe and comment. एक like तो बनता है प्लीज़। Tata, bye bye.